Hello everyone, welcome to the MCQ factory. तो जैसा कि हम सब जानते हैं, कल यानी कि 5 सितंबर को UPSC EPFO का एग्ज़ाम होने वाला है और इसीलिए मैं लेकर आई हूँ प्रीवियस ईयर question paper का ये सेट जो है 2015 का। इसका एग्ज़ाम 2016 में हुआ था और दो घंटे बाद 2017 के भी सारे का question paper मैं डाल दूंगी। और जितने भी जनरल स्टडीज़ के क्वेश्चन हैं इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। उसके official answers जो यूपीएससी ने प्रोवाइड किए हैं वो मैं बताऊंगी आपको कि आपका एक तरीके से रिवीजन हो जाएगा एग्जाम से पहले। और जो कट ऑफ गई थी इसकी वो भी मैं आपको बता दूंगी कि आपको एक आइडिया रहे कि आपको कितना बेहतर परफॉर्म करना है और आप आप एक एनालिसिस कर सकते हैं कि 2015 में कितनी कट ऑफ गई थी, 2017 में कितनी कट ऑफ गई थी और अभी 2021 में जो एग्ज़ाम होने वाला है जो है 2020 का वो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें कितनी कट ऑफ जा सकती है। ठीक है, तो इसमें मैथ्स मैं इग्नोर कर दूंगी बट मैं मैथ्स के आंसर्स आपको बता दूंगी। आंसर्स तो 120 क्वेश्चन सबके बताऊंगी। इस EPFO के एग्जाम में 120 क्वेश्चंस होते हैं पूरे, आपको पता होगा, जो कैरी करता है 100 मार्क्स, मतलब हर क्वेश्चन को इक्वली मार्क्स में डिवाइड करके रखा गया है। ठीक है, और इसी तरीके से सारा मैं क्वेश्चंस डिस्कस करती जाऊंगी, बताती जाऊंगी। और जनरल स्टडीज़ के history, geography, polity, current affairs even किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपको एक आइडिया मिल जाएगा। जिनका एग्जाम नहीं भी है वो भी इस क्वेश्चंस को देखिए, क्योंकि आपका जनरल स्टडीज़ का अच्छा प्रैक्टिस हो जाएगा इससे। साथ ही साथ आपको ये भी पता होना चाहिए, देखिए यहाँ पर दिया भी हुआ कि रॉन्ग आंसर्स के लिए पेनल्टी भी है जो है वन थर्ड यानी कि 0.33 मार्क्स की। ओके, क्योंकि 120 क्वेश्चन है और वो 100 मार्क्स को कैरी करते हैं तो हर क्वेश्चन जो है 1.2 मार्क्स का हो जाएगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। अब देखते हैं इस इसका पैटर्न क्या क्या होता है। इसमें कंप्यूटर के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसमें इंग्लिश के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मैथ्स के भी पूछे जाते हैं, रीजनिंग के पूछे जाते हैं, जनरल स्टडीज़, current affairs. तो कोई एक पैटर्न नहीं है कि इतने ही क्वेश्चन इस चीज़ से पूछे जाएंगे। हाँ, साइंस से भी पूछे जाते हैं, तो कोई पर्टिकुलर पैटर्न नहीं है कि जैसे बीपीएससी में है कि थर्टी क्वेश्चन साइंस से पूछा ही जाएगा, वैसे इसमें ऐसा कोई पैटर्न नहीं है। तो इसीलिए आपको थोड़ा कॉशियस रहना है कि कहाँ से क्या क्वेश्चन पूछ लें। हाँ, इंग्लिश के कितने पूछे जाएंगे, दस, ग्यारह, बारह, वैसे ही मैथ्स के पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन हिस्ट्री के कितने, ज्योग्राफी के कितने, वो यूपीएससी में भी डिफाइंड नहीं है और यहाँ भी डिफाइंड नहीं है। तो चलिए फटाफट क्वेश्चंस रीड करते हैं और जल्दी से जनरल स्टडीज़ को डिस्कस करते हैं। तो फटाफट इसके मैं आंसर्स बताती जाऊंगी, आप वो देखते जाइए और मार्क करते रहिए और रिवाइज करते रहिए। Happy learning, let's start. और हाँ, और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे और बेल आइकन ऑन कर लीजिए, नोटिफिकेशन मिलती रहेगी जो भी वीडियोस मैं डालूंगी, जो भी प्रीवियस ईयर question paper या फिर जो जो एग्जाम्स हो रहे हैं उस सबके question paper आपको हमारे चैनल पे मिलेंगे। तो बने रहिए MCQ Factory से और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। What is the indication out of the sentence I gave him a piece of my mind? इसका क्या इंडिकेशन है? तो इसका करेक्ट आंसर जो ऑफिशियली बताया गया है यूपीएससी के द्वारा वो है scolding. Okay, अब आते हैं what is the meaning of the expression blue blue bird. तो इसका करेक्ट uh, आंसर है सी, एन एरिस्टोक्रेट। अब देते हैं question number three, he was hoisted by his own petard. ये किसे रेफर करता है? अब इंग्लिश का आप लेवल देख सकते हैं, तो इसीलिए ग्रामर की बहुत अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो एक बार अगर आप ये देख लें, ये आप अच्छे से सॉल्व कर पाएँ तो आपको ये कॉन्फिडेंस भी रहेगा कि अच्छा मेरा आगे का एग्जाम जो है अच्छा जाने वाला है। तो इसका करेक्ट आंसर है A, sorry A, he had problems as a result of his own plans to hurt others. He was hoisted by his own petard का मतलब ये है। अब question number four, what is a ballad? A novel, a historical narration, a popular story और folktale in a verse, musical comedy. सबको पता है बलाड शेक्सपियर भी लिखते थे और इसका करेक्ट आंसर है सी, अ पॉपुलर स्टोरी और folktale in verse. Question number five, plagiarism means, a word का मीनिंग पूछा हुआ है, तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है D, D it is presenting the work of someone else as own work. जैसे कोई भी चीज़ों को कॉपी करता है, कॉपीराइट वायलेशन करता है और ये बता देता है कि अरे हमारा चैनल चाहे हम लोग ये बता रहे हैं, तो this is called plagiarism. Okay, question number six पे आते हैं। Rivalry between the two clans has become water under the bridge means, rivalry between the two clans has become water under the bridge means the correct answer for this is B, it has become a thing of the past. Under the bridge, उससे आप याद रखिए कि पास्ट का मैटर बन जाता है। The teacher gave me the book, one two three four five six लिखा हुआ है, where the words are numbered for convenience of reference. Consider also the insertion of single word only into this sentence to indicate a desired emphasis. अब एम्फेसिस के बारे में पूछा जा रहा है, where shall this word be inserted if the emphasis is to be on the recipient, on the uniqueness of the item given, on the giver. अब यहाँ पर बता, बताना है और इसका official answer दिया गया है बी, बिटवीन थ्री फोर और सेकंड बिटवीन फाइव सिक्स और बिटवीन वन। यहाँ पर पूछा गया है कि यहाँ पर, अ, जो एम्फेसिस देना है वो कहाँ पर देना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया बी। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं, what is the meaning of the term didactic. अब इसके साथ साथ आपकी वोकैबुलरी की भी अच्छी प्रैक्टिस हो रही है, जिनका एग्जाम नहीं है उनके बारे में मैं कह रही हूँ। तो डाइडैटिक का क्या मतलब होता है, इसका official answer ये दिया हुआ था कि teaching a moral lesson. Okay, didactic का मीनिंग आपको पता चल गया। हिंदी में भी यहाँ पर मतलब बाइलिंगुअल होता है ये एग्जाम। अब नाइन्थ क्वेश्चन पे आते हैं। The message of peace and brotherhood permeated the address by the chief guest. Which of the following is mean by the word permeate? अब परमिएट का, अ, वर्ड मीनिंग क्या है, तो इसका मीनिंग है B, to spread all over. Okay, question number ten पे आते हैं। अरेंज करना है ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस के थ्रू, तो टेंथ का जो करेक्ट आंसर है वो है बी। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन पे आते हैं। सबको अब देखिए जो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है ये किसका क्वेश्चन है, तो ये जीएस का हिस्ट्री का क्वेश्चन है। तो यहाँ से जो है हिस्ट्री के क्वेश्चन सारे स्टार्ट होते हैं। टेन क्वेश्चन हमने इंग्लिश का डिस्कस कर लिया। तो यहाँ पर बोला गया है कि जो भी क्रोनोलॉजिकली इवेंट्स हुए हैं उनको क्रोनोलॉजी में अरेंज करना है। जैसे first battle of Panipat, Vietnam war, French revolution, first Gulf war, fifth जो है वर्ल्ड वॉर वन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी। ओके, डी इसका करेक्ट आंसर है। पहले first battle of Panipat, Vietnam war, sorry third French revolution, फिर फिफ्थ वर्ल्ड वॉर वन, फिर सिक्स्थ, फिर सेकेंड वियतनाम वॉर और एंड में फोर्थ फर्स्ट गल्फ वॉर। अब आपको ये बताना है कि ये सारे जो वॉर्स थे किस किस ईयर में हुआ है, हुए हैं, ठीक है। इससे आपका पार्टिसिपेशन भी बढ़ेगा और आपको पता भी चलेगा कि आपको कितना याद है। ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, प्लीज़ पार्टिसिपेट करिए, आप ही का भला होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ पे आते हैं। Branch of scholarship that flourished in Europe particularly from the fifteen to the eighteen centuries and was devoted to the appreciation, chronicling and classification of historic and non-organic relics, monuments and old texts referred to. इतना यूपीएससी का एक खासियत यही है कि बहुत बड़े-बड़े ये सेंटेंसेस देता है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं और बस एक वर्ड में इसका आंसर पूछा जा रहा है, तो वो क्या है, उसका ये आंसर है डी, एंटीक्वेरियनिज्म। ओके, एंटीक्वेरियनिज्म मतलब एंटीक्स को जो, अ, रखने का जो प्रोसेस होता है उसको एंटीक्वेरिज्म बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं। Which of the following statements are correct in respect of stridhan. Stridhan से रिलेटेड कौन-कौन से, अ, स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं तो वो हम देख लेते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है सी, वन एंड फोर। तो क्या-क्या करेक्ट है देखते हैं। First, various types of movable property gifted to a women on various occasion during her life time, ये स्त्रीधन में आता है। और दूसरा, on the women's death this wealth could be inherited by her naturally legally adopted children with none of the son in law having any claim on any part thereof. तो ये वन और फोर ये दोनों जो है स्त्रीधन को डिफाइन करते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे, सॉरी क्वेश्चन नंबर थर्टीन हो गया, सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आते हैं। What is the number of states and union territories in India. अगर अभी ये क्वेश्चन जो है रेलेवेंट, हम इसका रेलेवेंस देखें, पहले कितनी, अ, यूनियन टेरिटरीज थी और स्टेट्स थे। अब ये क्वेश्चन क्यों पूछा गया, क्योंकि उस टाइम तेलंगाना फॉर्म हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर था C, twenty nine states and seven union territory. अब क्या हुआ, जम्मू एंड कश्मीर बना, sorry Jammu and Kashmir as a state हट गया, यूनियन टेरिटरी बन के तैयार हुआ। तो जे एंड के को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, जे एंड के एंड लद्दाख बन गया, सेवन यूनियन टेरिटरीज थे, फिर उसको उसमें दो प्लस कर दिए गए, नाइन बन गया, ठीक है, क्योंकि याद रखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। फिर क्या हुआ, दादरा एंड नगर हवेली और दमन एंड दीव को एक दूसरे में एक ऐड कर दिया गया, दोनों को एक सिंगल यूनियन टेरिटरी बना दी और इस तरीके से यूनियन टेरिटरी का नंबर हो गया आठ, स्टेट्स थे उनतीस, लेकिन उसमें से जे एंड के माइनस हो गया, इसलिए स्टेट्स हो गए ट्वेंटी एट। तो अभी जो नंबर है हमारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज का वो है twenty eight states and eight union territories, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आते हैं, which of the following is not true of the Western Ghat. अब ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट यूपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है, तो एक बार अगर आपने वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट को अच्छे से नहीं रिवाइज किया होगा तो ज़रूर जाके रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि यूपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ पे आते हैं, तो फिफ्टींथ का करेक्ट आंसर है D, ONGC surveys have recently found huge oil reserve. ये जो है करेक्ट स्टेटमेंट नहीं है, यहाँ पे ऑयल रिजर्व नहीं पाया गया है, लेकिन इससे आपको ये पता चलता है कि ये तीन स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि यूपीएससी हर बार क्या करता है कि प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस होते हैं उसी को तोड़ मरोड़ के किसी तरीके से पेश करने की कोशिश करता है, इसीलिए ये सारे क्वेश्चंस उस हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपसे ये ना पूछ ले, इसमें से पूछ ले कि कौन सा ट्रू है, तो वन ए बी सी तो यहाँ ट्रू हो जाएगा ना भाई। It has two reserves and thirteen national park Western Ghats. It is one of the eight hottest hotspot of the biological diversity in the world. UNESCO declared 39 places in the Western Ghat as World Heritage Sites in 2012. अब आपको इसे अपडेट करना है कि 2015, 2021 में क्या इसका, अ, अपडेट है, साथ ही साथ कितने रिजर्व नेशनल पार्क हैं इसको भी आप अपडेट कर लीजिए। तो ये आपका ये क्वेश्चन रिवाइज हो गया। क्वेश्चन नंबर 16 पे आते हैं, Ayodhya is located at the bank of which river. ये तो सबको पता होना चाहिए कि रिवर सरयू के किनारे अयोध्या थी, तो सी इसका आंसर है। The Khilafat Committee accepted Mahatma Gandhi suggestion for non violent non cooperation protest against the government in its meeting at. कब खिलाफत कमेटी ने एक्सेप्ट किया था महात्मा गांधी का सजेशन नॉन कॉपरेशन प्रोटेस्ट के लिए? तो ये एक्सेप्ट किया था सी इलाहाबाद में। ओके, खिलाफत कमेटी क्या है ये आपको पता होना चाहिए। महात्मा गांधी का जो सजेशन हुआ, ये जो मीटिंग हुई, क्या हुई, कैसे हुई, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 18 पे आते हैं, what is Know India programme. ये current affairs का क्वेश्चन था, तो देख लेते हैं इसका करेक्ट आंसर बताया गया था D, a programme for diaspora youth to promote awareness among them about different aspects of India. ये है Know India programme. Question number 19 पे आते हैं, ये दिया हुआ है पेरीमीटर फाइंड करने का के लिए बोला गया है। ये आप पता रखिए कि मैथ्स के क्वेश्चन जो है टेंथ लेवल तक के पूछे जाते हैं, तो नाइनटीन्थ का यहाँ करेक्ट आंसर है ए, 44 सेंटीमीटर इसका पेरीमीटर आएगा, कैलकुलेट करके देख लीजिए। Question number 20, special economic zones, उस टाइम बहुत, अ, न्यूज़ में था, तो इसलिए पूछा गया कि क्या है स्पेशल इकोनॉमिक जोन। तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन क्या है? Uh, they are developed to promote investment from domestic and foreign sources. उसको प्रमोट करने के लिए जो भी इन्वेस्टमेंट होती हैं, जो भी, अ, डोमेस्टिक और फॉरेन सोर्सेज से जहाँ जो इन्वेस्टमेंट होती हैं, उसके लिए स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाए जाते हैं कि बहुत एम एन सीज और बहुत सारी फैक्ट्रीज वहाँ पे सेट की जाती हैं, तो यही है special economic zone. Question number 21 पे आते हैं, Which of the following statements reflect the distinctive features about 6th century BCE Ganas और संघास? अब गण और संघ जो थे उसके का डिस्टिंक्टिव फीचर क्या-क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा B, 1 2 3 and 4। ये सारे जो थे, अब इससे आपको ये पता चल गया अगर गण, गना और संघास के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा तो आपको पता तो होना चाहिए ना कि ये सारी चीज़ें भी उसमें इंक्लूडेड थी। तो क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर देखेंगे हम, तो 21 का आंसर है B, one two three and four, मतलब सारे। तो क्या क्या देख लेते हैं, क्या क्या फीचर्स थे इसके। The ancient Indian Ganas were oligarchies. Number two, the ancient Indian Ganas were non monarchical states. गण जो होते थे वो नॉन मोनार्कियल होते थे, मतलब रिपब्लिक्स होते थे ये। Magadha, Kosala, Vatsa and Avanti were the most powerful states of that era. ये सारे क्या थे? ये महाजनपद थे। साथ ही साथ the procedures of the Buddhist monastic order Sangha were pattern on the Sangha politics. जो संघा पॉलिटिक्स होते थे वहां पर ये इंक्लूडेड होता था। तो क्वेश्चन नंबर 21 का करेक्ट आंसर है बी। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। What is the chronological sequence of the following development? Decline in the export of Indian cotton, cotton boom in India, civil war in America. तो क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर देखते हैं, तो ये है था बी। बी है इसका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या? 2 फिर 3 फिर 1। कॉटन बूम इन इंडिया हुआ, उसके बाद सिविल वॉर इन अमेरिका हुआ, उसके बाद decline in export of Indian cotton हुआ। अब किस तरीके से पूछ रहा था कि क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस है। अब आपको मुझे ये बताना है कि ये तीनों इवेंट कब हुए, इसकी क्रोनोलॉजी क्या थी, इसके डेट्स क्या थे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे। Which of the following are the typical difference between the private insurance programme and the social insurance programme. ये भी current affairs का क्वेश्चन था, तो इसका करेक्ट आंसर है 23 का डी। ये सारे तो क्या क्या हो गए, चलो देख लेते हैं। प्राइवेट इंश्योरेंस प्रोग्राम और सोशल इंश्योरेंस प्रोग्राम का adequacy versus equity, voluntary versus mandatory participation. जो प्राइवेट में होते हैं उसमें क्या होता है, एडुकेसी होता है, सोशल वाले में इक्विटी होता है, प्राइवेट वाले प्राइवेट वाला वॉलेंटरी होता है और सोशल इंश्योरेंस प्रोग्राम जो होते हैं मैंडेटरी होते हैं। प्राइवेट जो जो होता है कॉन्ट्रैक्चुअल होता है और सोशल इंश्योरेंस प्रोग्राम स्टैट्यूटरी होते हैं और दोनों में फंडिंग आता है। ओके, तो यही पूछा गया था कि डिफरेंस क्या क्या है इसमें, तो ये सारे डिफरेंस हैं। अब क्वेश्चन नंबर, मतलब दोनों की फंडिंग भी अलग अलग तरीके से होती है। Unbalanced balance growth is hypothesised when, unbalance growth growth कब होता है, तो ये होता है active sectors need to and do energise sluggish sector. तो इसको बोलते हैं, इसको इस तरीके से हाइपोथेसाइज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 पे आते हैं। Which of the following are incorporated in the government approved national telecom policy 2012। National telecom policy, अब देखिए 2015 का क्वेश्चन है ये और 2012 के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो कितना टच आपको सारे current affairs से टच में रहना पड़ता है। देखिए तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 25, और इसका करेक्ट आंसर है डी, 1 2 एंड 3, मतलब ये तीनों जो हैं सही आंसर हैं। अब तो इस तरीके के ऑप्शंस दिए जाते हैं कि 1 2 2 3 इस तरीके से गलत होते हैं, लेकिन उस टाइम तीनों को करेक्ट कर दिया गया था, बहुत सारे में इसी तरीके से हुआ है। अब क्वेश्चन नंबर 26 पे आते हैं। Which of the following is one of the millennium development goals fixed by the UNO. Millennium development goal जो यूएनओ ने फिक्स किया है इनमें से कौन सा है, तो वो है ए, Having extreme poverty and halting the spread of H I V AIDS, ये इसका गोल है। क्वेश्चन नंबर 27 पे आते हैं, कार्बन फुटप्रिंट। अब एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी का क्वेश्चन है, क्या होता है कार्बन फुटप्रिंट? तो इसका करेक्ट आंसर ऑफिशियली दिया है D, the amount of green house gases produced by our day to day activities. अभी the use of carbon in manufacturing industry या फिर the amount of reduction in the emission of C O two by a country, ये सब कार्बन फुटप्रिंट नहीं बोलते हैं। जितने ग्रीन हाउस गैसेस प्रोड्यूस होते हैं किसी भी कंट्री में, कितना अमाउंट प्रोड्यूस होता है, वही कार्बन फुटप्रिंट होता है कि मतलब कितना वो फैलाया जा रहा है। Who among of the following is the latest recipient of the Bharat Ratna award? और कौन है अभी लेटेस्ट रेसिपेंट? तो वो है 2015 में अटल बिहारी वाजपेयी, उनको मिला है भारत रत्न। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे। Green revolution in India was expeditiously feasible in zones of, कहाँ पर फिजिबल था? High rainfall, moderate rainfall, assured irrigation या फिर हायर पॉपुलेशन डेंसिटी। तो इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था ये था एश्योर्ड इरिगेशन, जहाँ पे इरिगेशन फैसिलिटी बहुत अच्छी थी। अगर किसी ने Indian economic development class eleventh पढ़ी होगी तो उसको पता होगा कि मेन चीज़ क्या यहाँ पर ज़रूरी थी, क्या फिजिबल था, तो इरिगेशन अच्छा होना चाहिए। तो पंजाब और हरियाणा रीजन में इरिगेशन बहुत अच्छा था, तो इसीलिए सबसे अच्छा ग्रीन रेवोल्यूशन का बेनिफिट इन्हीं को मिला। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पे, व्हाट इज अपार्थाइड? अगर आपने पॉलिटी की बुक पढ़ी होगी सिक्स सेवेंथ की, तो आपको पता होगा कि अपार्थाइड का मतलब क्या होता है। तो अपार्थाइड का मतलब होता है पॉलिसी ऑफ रेशियल सेग्रीगेशन, जो साउथ अफ्रीका में बहुत ज़्यादा की गई थी और नेल्सन मंडेला ने इसी के खिलाफ, खिलाफ लड़ाई की थी। क्वेश्चन नंबर 31 पे आते हैं। Transportation plays a great role in any economy. Which of the following modes of transportation has the highest elasticity? किस मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन की हाईएस्ट इलास्टिसिटी है? तो वो है रोड। एयर, रेल, वाटर, ये सारे जो हैं इनसे मतलब एक पट छोटे ही अमाउंट में या फिर कम अमाउंट में ही चीज़ें ट्रांसपोर्ट होती हैं। मतलब रोड जो है, रोड बाय रोड सारी चीज़ें कनेक्टेड रहती हैं, तो रोड जो है सबसे इलास्टिक मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है। ओके, रेलवे में बहुत बड़ी रेलवे होती है, चाहे एरोप्लेन्स को ही बहुत मेंटेन करना मुश्किल होता है, वाटर ट्रांसपोर्ट को भी मेंटेन करना मुश्किल होता है, बट रोड पे तो आप साइकिल कुछ भी चला सकते हैं। रेलवेज पे तो रेल ही चलती है ना, हवा में तो एयर एरोप्लेन ही चलता है, चाहे हेलीकॉप्टर चलता है, वाटर में वाटर ट्रांसपोर्ट ही चलता है, रोड पे तो कुछ भी चल सकता है। हाँ, वाटर ट्रांसपोर्ट नहीं चल सकता है, बट साइकिल चल सकती है, कार चल सकती है, बस, ट्रक, ये सारी चीज़ें, तो ये सबसे इलास्टिक है। 32 पे आते हैं, how does an expansionary monetary policy affect the rate of interest and level of income? इसका करेक्ट आंसर है ए। कैसे एक एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी जो है rate of interest and level of income को अफेक्ट करती है? ये क्या करती है? Raises the level of income but lowers the rate of interest. Okay, तो 32 का ये आंसर है। क्वेश्चन नंबर 33 पे आते हैं, तो ये मैथ्स का क्वेश्चन है पॉपुलेशन से रिलेटेड, और इसका करेक्ट आंसर है डी।
Nine two six one zero. आप सॉल्व करिए तो इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे, सॉरी क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे। The problem of rupee was whose D S C thesis, किसकी थीसिस थी द प्रॉब्लम ऑफ रुपी? तो ये थी भीमराव अंबेडकर जी की। अब ये क्या है इसको एक बार आके रीड कर लीजिए। What is the correct sequence of tributaries of the river Ganga from west to east? West to east, ये जो क्वेश्चन है यूपीएससी के बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, west to east north to south, तो आपको ये चीज़ें पता रहनी चाहिए। और क्योंकि ये बहुत बेसिक चीज़ है, गंगा, यमुना और इंडस, ये जो तीन रिवर्स हैं इसकी ट्रिब्यूटरीज याद करना बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। और हाँ, ब्रह्मपुत्रा भी हो गया एक, गोदावरी वगैरह से भी कम क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन इससे जनरली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो थर्टी फाइव का करेक्ट आंसर है ए, यमुना, फिर घाघरा, फिर सोन, फिर गंडक और फिर कोसी। घाघरा, सोन, गंडक और कोसी, ये चारों नदियां जो हैं बिहार में भी बहती हैं और एक यमुना है जो बिहार में नहीं बहती है, लेकिन सोन जो है ट्रिब्यूटरी है गंगा की। कहाँ से, अब ये कहाँ कहाँ से ओरिजिनेट होती है? घाघरा, सोन, गंडक और कोसी। अब घाघरा को यूपी में सरयू भी बोला जाता है, ओके। तो ये जो सारी नदियां हैं कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं, तो ये सब आपको पता होना चाहिए, तो एक बार इसको रिवाइज कर लीजिए। अब ये क्वेश्चन पूछा गया है मैथ्स का, थर्टी सेवेंथ भी मैथ्स का है, तो थर्टी सिक्स का आंसर देख लेते हैं। थर्टी सिक्स का आंसर है डी। थर्टी सेवेंथ का आंसर देख लेते हैं, तो थर्टी सेवेंथ का भी आंसर है D, nine hundred. Question number thirty eight पे आता है, under the constitution of India which of the following statements are correct? The constitution is supreme, there is a clear division of power between the union and the state governments, amendment to the constitution have to follow the prescribed procedure, the union parliament and the state legislatures are sovereign, the preamble of the constitution cannot be invoked to determine the ambit of fundamental rights. तो थर्टी एट का करेक्ट आंसर है आपका डी, वन टू एंड थ्री। क्या पूछा है कि करेक्ट आंसर इसमें कौन कौन से हैं? The union parliament and the state legislatures are sovereign. Sovereign कैसे हो सकते हैं वो? वो सोवरेन नहीं है। और the preamble to the constitution can not be invoked to determine the ambit of fundamental rights, ये भी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे आते हैं, when the government ownership in public sector undertaking is diluted it is called. क्या बोला जाता है कि जब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में गवर्नमेंट की ओनरशिप को कम कर दिया जाता है तो उसको बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। अगर किसी ने इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट पढ़ी होगी तो उसमें ये अच्छे से आपको पता है कि डिसइन्वेस्टमेंट का क्या प्रोसीजर है। और अगर कोई कॉमर्स स्टूडेंट है तो उसको ये पता, बिजनेस स्टडीज़ की बुक में आपको अच्छे से दिया है कि डिसइन्वेस्टमेंट क्या करते हैं। जैसे जैसे गवर्नमेंट की ओनरशिप, अब बोला जाता है ना कि मेट्रो में डिसइन्वेस्टमेंट हो गया, मतलब प्राइवेट कंपनीज का ज़्यादा शेयर बढ़ गया, ये नहीं कि कंपनी को प्राइवेट में बेच दिया गया, लेकिन प्राइवेट या प्राइवेटाइजेशन का मतलब है कि प्राइवेट कर दिया गया उसको, लेकिन डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब है कि जैसे गवर्नमेंट की फिफ्टी वन परसेंट शेयर जिस भी कंपनी में होते हैं उसको पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग बोला जाता है, लेकिन जैसे ही वो फोर्टी नाइन हो जाते हैं या कम होते हैं तो उस प्रोसेस को डिसइन्वेस्टमेंट बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे आते हैं the right to free and compulsory education act 2009 provides for education to every child in the age group. तो किस एज ग्रुप में एजुकेशन प्रोवाइड किया जाता है? सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स। और ये क्वेश्चन जो है अभी हाल ही में किसी एग्जाम में पूछा गया है ये, तो देखिए कि किस तरीके से पुराने पुराने एग्जाम्स के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। अब आपको ये पता रहना चाहिए कि किस डीपीएसपी से इसको लिया गया है, किस आर्टिकल से लिया गया है, तो ये सारी चीज़ें आप रिवाइज कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू वन पे आते हैं। If the prime minister of India is a member of the Rajya Sabha, अगर वो मेंबर ऑफ द राज्यसभा हैं तो, तो इसका करेक्ट आंसर है D, he will not be able to vote in his favour in the event of non confidence motion. अगर लोकसभा का मेंबर है प्राइम मिनिस्टर तो वो वोट कर सकते हैं नो कॉन्फिडेंस मोशन के टाइम पे। 42 पे आते हैं, which of the following form the basic premise for developing the Indian constitution. Indian constitution को डेवलप करने का बेसिक जो उसका प्रीमाइज बना वो क्या था? तो वो था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो सोर्स है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ही है। अब क्या-क्या इसके फीचर्स थे, यूएस कॉन्स्टिट्यूशन से क्या बोरो किया गया, ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से क्या बोरो किया गया, ये सब चीज़ें आपको पत-, पता होनी चाहिए, तो एक बार उसको जाकर रिवाइज कर लीजिए। अब आते हैं the Malimath committee 2003 look at ways to reform the, तो इसकी, इसका करेक्ट आंसर है B, criminal justice system in India. अब आते हैं क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन ऐसे ही नहीं पूछा गया, अगर न्यूज़ में कोई चीज़ चलती है उस वही सारी चीज़ें यूपीएससी पूछता है, नहीं तो ये कमेटी, अ, किस तरीके से फॉर्म हुई, क्या था इसका रोल, ये जब न्यूज़ में नहीं रहता है तो वो सारी चीज़ें यूपीएससी नहीं पूछता है। क्वेश्चन नंबर 44 पे आते हैं, what are the disadvantages of provident fund scheme. क्या डिसएडवांटेज है? अब ये क्योंकि ईपीएफओ का पेपर है इसलिए इकोनॉमिक्स के तो बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें रहेंगे और आपको वो टर्म्स अच्छे से पता होनी चाहिए। तो disadvantages of provident fund schemes क्या क्या हैं? तो 1 एंड 2 है, money is inadequate for risk occurring early in working life, और दूसरा inflation erodes the real value of savings. अब प्रोविडेंट फंड क्या है कि मतलब जो भी सैलरी होता है उसमें से कुछ हिस्सा गवर्नमेंट जो है पहले से ही सेव करके अपने एम्प्लॉयज़ का रख देता है जो उनको फ्यूचर में देता है, ठीक है। लेकिन इससे क्या-क्या डिसएडवांटेज होता है, यही कि जब भी आपको पैसे की कमी हो रही है, मान लीजिए आप दस हज़ार रुपये कमा रहे हैं, उसका तीन हज़ार जो प्रोविडेंट फंड में चला जाता है, तो वहाँ पर जो रिस्क अर्ली लाइफ में आती है आपको बोरो करना पड़ता है। दूसरा, जब इन्फ्लेशन होता है तो जो भी आपने सेव किया उसकी तो वैल्यू एकदम खत्म हो गई कि आपने तीन ही हज़ार सेव किया और तब तक महँगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो फोर्टी फोर्थ का करेक्ट आंसर है ए। क्वेश्चन नंबर 45 पे आते हैं, besides resistance to pets, pests, what are the other prospect for which plants have been genetically, genetically engineered. Genetic engineering से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये साइंस का क्वेश्चन है और इसका करेक्ट आंसर है सी, 1, 2 एंड 4।
ठीक है, वन टू एंड फोर में क्या क्या है? To enable them to withstand drought, दूसरा to increase the nutritive value of the produce, चौथा to increase their shelf life, ये थर्ड है to enable them to grow and do photosynthesis in spaceships and space station. ये अभी फिलहाल जेनेटिक इंजीनियरिंग का रिलेटेड नहीं है, ठीक है। जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप्स वो होते हैं जिनके कुछ जीन्स को जो जैसे पेस्ट रेसिस्टेंट बना दिया जाता है थ्रू एक्सपेरिमेंट्स, तो वो होते हैं genetically engineered crop. Okay, question number forty six पे आते हैं, consumer goods and services, gross private domestic investment, goods and service produced by the government, net income from abroad. Which of the above items are included in GNP, gross national product? क्या क्या चीज़ें इसमें इंक्लूडेड होती हैं? तो ये होती हैं वन टू थ्री एंड फोर, मतलब ये सारी चीज़ें जीएनपी में इंक्लूडेड होती हैं। और आपको पता होना चाहिए, अगर आपने मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ी होगी क्लास ट्वेल्थ की तो आपको ये चीज़ पता होगी। तो एनसीईआरटी को कभी मत छोड़िए, क्योंकि वर्ड बाय वर्ड एनसीईआरटी से बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 47 पे आते हैं, which of the following statement best describe the content of the theory of distribution. Theory of distribution ये तो बिल्कुल माइक्रो इकोनॉमिक्स क्लास इलेवेंथ का क्वेश्चन है ये, ठीक है, एनसीईआरटी का। तो 47 का करेक्ट आंसर दिया हुआ है D, the distribution of income between the owner of factor resources. Theory of distribution, जो भी ओनर्स होते हैं फैक्टर रिसोर्सेज के, उसका उनके बीच जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम होता है वो होता है थ्योरी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में। 48 पर आते हैं, the demand for a factor of production is said to be derived demand because, correct answer is B, because it stems from the demand for the final product. तो ये इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 49 पे आते हैं, whenever countries set up free trade area they abolish all restrictions on trade among themselves and free trade के बारे में हमने बहुत ज़्यादा पढ़ा होगा कि बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूशंस को इंडिया नहीं ज्वाइन कर रही जहाँ पे एफटीए लागू है। तो एफटीए क्या है? फ्री ट्रेड एरिया प्रोवाइड करने का। वो उसमें क्या होता है कि जैसे डोमेस्टिक कंट्रीज जो है, सॉरी फॉरेन कंट्रीज जो हैं आके इन्वेस्टमेंट कर सकती हैं, तो बहुत ज़्यादा डोमेस्टिक जो प्रोड्यूसर्स होते हैं उनको बहुत लॉस होता है, तो इसलिए फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में इंडिया जनरली एंटर नहीं कर रही है। तो 49 का करेक्ट आंसर है ए, कि फ्री ट्रेड एरिया जो है वो एक तो रिस्ट्रिक्शन अबॉलिश करता है ट्रेड पे, और they establish a common external tariff on imports from outside countries. एक कॉमन एक्सटर्नल टैरिफ लगाते हैं जो भी आउटसाइड कंट्रीज से इंपोर्ट किया जाता है, वो एक टैरिफ मतलब हर कंट्री पे जो भी इसके मेंबर्स होंगे वो एप्लीकेबल रहेगा, मतलब इस एरिया में अगर वो चीज़ इंपोर्ट होगी तो। क्वेश्चन नंबर 50 पे आता है, which of the following are the functions of foreign investment promotion board. F I P B का कौन कौन सा फंक्शन है इसमें से? तो इसका करेक्ट आंसर है C, one two three and four. अब देखिए कि इस वाले एग्जाम में जनरली सबका आंसर जो, जो सारी चीज़ें थी वो सब था। तो अब फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड का क्या क्या फंक्शन है देख लेते हैं। To ensure expeditious clearance of the proposals for investment, foreign investment. Number two, to review periodically the implementation of the proposals cleared by the board. Number three, to undertake all other activities for promoting and facilitating FDI as considered necessary from time to time. Number four, to interact with the FIPC being constituted separately by the Ministry of Industry. तो ये सारे जो हैं उसके फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड के फीचर्स हैं। ये क्वेश्चन खत्म हुआ। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 51 पे। The term dear money refers to, ये भी क्वेश्चन अभी किसी एग्जाम में पूछा गया है रिसेंटली, तो इसीलिए आई रखना होता है हर एग्जाम में जो जो पूछे जा रहे हैं क्वेश्चन। तो 51 का करेक्ट आंसर है C, high rate of interest, ये है डियर मनी। ओके, अब क्वेश्चन नंबर जो 52 है ये नेचुरल नंबर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है और इसका करेक्ट आंसर होगा सी, एट एंड थर्टी फोर। अब जो भी है मैं इसको रीड नहीं करूंगी, बहुत लेंदी क्वेश्चन है। 53 पे आते हैं, the Rangarajan committee on disinvestment of shares in public sector enterprises suggested that. अब आपको क्या पता है कि पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस का जो डिपार्टमेंट है अभी रिसेंटली न्यूज़ में है और वो कहाँ गया है, तो वो अभी चल गया है फिनेंस मिनिस्ट्री के अंडर। ओके, पहले ये हैवी इंडस्ट्री और पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस करके एक, अ, मिनिस्ट्री थी, अब सिंपल हैवी इंडस्ट्रीज की एक मिनिस्ट्री हो गई है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जो है फिनेंस मिनिस्ट्री में चली गई है। और फिनेंस मिनिस्ट्री में टोटल कितने डिपार्टमेंट हो गए हैं, छः या सात हुए हैं, इतना, अ, ठीक से मुझे याद नहीं है। और हाँ, एक तो स्पेशल अनाउंसमेंट मैं करना ही भूल गई, जो current affairs की सीरीज़ के साथ आठ सेट्स दिए हुए हैं, जाइए जाके उसको देखिए। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको फैक्चुअल पूछे जाते हैं एग्जाम में, वो आप हेल्प करेगा। मैंने क्या किया है कि जितने भी स्टैटिक और जीएस पोर्शंस वाले चीज़ें हैं वो भी उस current अफेयर के सेट में एक्सप्लेन कर दी है। तो अगर आपके पास इतना टाइम है तो एक बार जाइए, आपके सिक्स मंथ का current affairs बहुत आराम से रिवाइज हो जाएगा अगर आप वो सीरीज़ देखेंगे तो। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 53 पे आते हैं। तो रंगराजन कमेटी ने क्या-क्या सजेस्ट किया था, तो इन्होंने सजेस्ट किया था सिर्फ वन, और ये वन क्या है, the percentage of equity to be divested should be no more than 49% for industries explicitly reserved for the public sector and it should be either 74% और 100% फॉर अदर्स। मतलब जो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस हैं उसका जो शेयर, अ, डिसइन्वेस्ट होगा वो 49% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब फिफ्टी, फिफ्टी वन परसेंट से ज़्यादा नहीं किया जा सकता है उसको, ठीक है। और जो दूसरे, अ, एंटरप्राइजेस हैं वहाँ जो डाइवेस्ट, जो मतलब शेयर्स को, अ, प्राइवेट कर देना है वो 74% और 100% हो सकता है, ठीक है। तो ये इसका सजेशन था। क्वेश्चन नंबर 54 पे आते हैं। The parliament can make any law for whole और any part of the India for implementing international treaties.
तो इससे रिलेटेड इसका क्या कुछ आंसर होगा? Without the consent of any state, the parliament can make any law for whole or any part of India for implementing international treaty without the consent of the state. Consent of state कब लिया जाता है? जब एक नए स्टेट का क्रिएशन करना हो, ठीक है, और एक स्टेट को दूसरे से बाइफर्केट करना हो। अगर आपने लक्ष्मीकांत का चैप्टर वन पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि ये वहाँ से ही क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 55 पे आते हैं, in the study of pollution S P M refers to. तो ये तो बहुत ही मतलब बर्निंग टॉपिक हमेशा से रहा है कि एस पी एम क्या होता है। तो एस पी एम होता है सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 56 पे। Which of the following industries were first established during the British rule in India? कौन सी इंडस्ट्री सबसे पहले स्टैब्लिश हुई थी ब्रिटिश रूल में? तो ये हुई थी cotton textile industry and jute industry. साथ ही साथ क्लास एट्थ की एनसीईआरटी जाकर खोलिए और उसमें जो ट्रेड वाला चैप्टर है उसमें cotton textile industry, jute textile industry के बारे में बहुत अच्छे से दिया हुआ है। तो ये बिल्कुल एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, तो जाकर उसको रिवाइज करिए। क्वेश्चन नंबर 57 पे आते हैं। Which of the following are the roles of the finance commission in India? क्या क्या फाइनेंस कमीशन करती है? तो फाइनेंस कमीशन करती है पहला the distribution of money collected through taxes, और दू-, दूसरा जो फाइनेंस कमीशन काम करती है वो करती है evolve principle based on which funds are allotted among states, evaluation of centrally sponsored schemes और टू डेवलप 5 ईयर प्लान। ये फाइनेंस कमीशन का काम नहीं है। 5 ईयर प्लान का कौन डेवलप करता है? या तो प्लानिंग कमीशन पहले करता था, अब नीति आयोग करता है। और ये क्वेश्चन की नीति आयोग कब स्टैब्लिश हुआ हर एग्जाम में पूछा जा रहा था। आप याद रखिए कि सितंबर 2015 में नीति आयोग स्टैब्लिश हुआ। नीति आयोग का हेडक्वार्टर कहाँ है, नीति आयोग के सीईओ कौन है, सब आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 58 पे आते हैं, which of the following statements are correct regarding the International Monetary Fund. IMF के बारे में India is a founder member of the IMF. India's quota in the IMF is more than 4%. Finance Minister is represented ex officio on the IMF. IMF conducts regular review of India's economic status under Article 4. ये आईएमएफ जब बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है तब इस तरीके के question IMF, World Bank, World Economic Forum, World Trade Organization, ये सारे जो हैं यूपीएससी के बहुत चहेते टॉपिक्स हैं। ज़रूर इससे क्वेश्चन आता है, ज़रूर उसके फीचर से रिलेटेड क्वेश्चन आता है। तो देख लेते हैं कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। इसका करेक्ट आंसर है B, one three and four. One three and four जो है इसका करेक्ट आंसर है। और पूछा गया है कि आईएमएफ से रिलेटेड कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है, तो ये सही है, ये सही है और ये सही है। India is the founder member of IMF. Okay, finance minister is represented as ex official member on the IMF. IMF conducts regular review of India's economic status. Okay, India's quota in the IMF is more than 4%. नहीं, ये गलत है, लेकिन कितना है इंडिया का कोटा आईएमएफ में, ये आपको बताना है। आईएमएफ कब स्टैब्लिश हुआ, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, वॉशिंगटन डीसी में है।
कब इस्टेब्लिश हुआ, इसके 194 मेंबर्स हैं, ये सारी चीज़ें आपको पता रहना चाहिए, इसके चेयरमैन कौन है, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तो उसको एक बार रिवाइज करना है। क्वेश्चन नंबर 59 पे आते हैं, मैथ्स का क्वेश्चन है और 59 का करेक्ट आंसर है सी। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 60 पे। What was the position held by doctor S Radhakrishnan before he became the vice president of India? कौन थे एस राधाकृष्णन वाइस प्रेसिडेंट बनने से पहले? तो वो थे ambassador to the Soviet Union Sarvepalli Radhakrishnan, जिनके बर्थडे पे हम टीचर्स डे सेलिब्रेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 61 पे आते हैं। अब ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ये जो भी मार्क्स थे गर्ल्स बॉयज़ के और उसका एवरेज मार्क्स पूछा गया है, तो बहुत ही कॉमन बेसिक क्वेश्चंस हैं ये, नाइन टेंथ के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो इसका करेक्ट आंसर है डी 56.8। अब यहाँ पर फीचर्स पूछे जा रहे हैं, ठीक है, और पूछा गया कि टोटल ओवरहेड रेट क्या होगा फैक्ट्री का, तो इसका करेक्ट आंसर 62 का भी है डी, 43.33 पर लेबर आवर। एसिड रेन के बारे में जानते हैं। एसिड रेन ये जो क्वेश्चन है ये नाइन्थ या टेंथ की साइंस की बुक का क्वेश्चन है, ठीक है, एनसीईआरटी। तो acid rain is due to, तो बार बार हमें बताया गया है कि acid rain is due to when the oxides of sulphur and nitrogen, ये दोनों जो होते हैं ये ऊपर जाते हैं और सल्फर डाइऑक्साइड बन के नीचे आते हैं, तो उससे एसिड रेन होता है। इसका करेक्ट आंसर है ए, ठीक है। एसिड रेन चाहे ग्रीन हाउस इफेक्ट, ये सारी चीज़ें भी यूपीएससी की फेवरेट टॉपिक्स हैं, साथ ही साथ बीपीएससी के भी फेवरेट टॉपिक्स हैं। क्वेश्चन नंबर 64 पे आते हैं, DNA finger printing is a technique use for the detection of. अब ये साइंस का क्वेश्चन है, इसीलिए बोलती हूँ बार बार साइंस पढ़ना कितना ज़रूरी है। घटना चक्र पढ़िए, घटना चक्र में ऐसे 10 क्वेश्चन हैं इस डीएनए फिंगर प्रिंटिंग से रिलेटेड, अलग अलग एग्जाम में पूछे गए हैं, तो यूपीएससी दूसरे एग्जाम से भी बोरो करता है क्वेश्चंस को। तो 64 का करेक्ट आंसर है बी, डिस्प्यूटेड पेरेंटेज के लिए डीएनए फिंगरप्रिंटिंग टेक्निक का यूज़ किया जाता है, जहाँ पर ढूंढा जाता है कि जो भी डिस्प्यूटेड पेरेंटेज है। क्वेश्चन नंबर 65 पे आते हैं। अब बॉल से रिलेटेड ये प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, ठीक है, तो 65 का करेक्ट आंसर है बी, वन बाई एट प्रोबेबिलिटी होगी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 66 पे, कंसिडर द फॉलोइंग प्रोग्राम्स और what is the common in the above programme, ये पूछा गया। Credit link capital subsidy scheme, micro finance programme, national manufacturing competitiveness programme, cluster development programme. Okay, तो 66 का करेक्ट आंसर है बी। इन सब में कॉमन क्या है, they are programme, they are the programs related to micro small and medium enterprises, MSME. कौन है हमारे एमएसएमई मिनिस्टर, कमेंट करके बताइए जरा। स्पैम, ईमेल में जो स्पैम है उसका क्या मतलब होता है, तो अब देखिए कंप्यूटर से भी इसमें क्वेश्चन है, मैंने बताया ही था। अ मैसेज डिस्ट्रीब्यूटेड इनडिस्क्रिमिनेटली, कोई भी मैसेज जो है ज़बरदस्ती से ज़्यादा भेजा जा रहा है, भेजा जा रहा है तो वो स्पैम बन जाता है। 67 का ए हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 68 पे।
ये मेंसुरेशन का क्वेश्चन पूछा हुआ है, अगर अच्छे से आपको फॉर्मूले याद होंगे तो ये क्वेश्चन बनाना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तो 68 का करेक्ट आंसर आप लिख लीजिए सी है। ओके, ओके, 69 का करेक्ट आंसर आप लिख लीजिए, ये भी सी है। इतने बड़े बड़े क्वेश्चन है कि टाइम ही लग जाता है इनको बनाने में और पढ़ने में ही। अब यहाँ पर ऑल इंडिया रेडियो के बारे में पूछा जा रहा है, तो इसको भी करंट टॉपिक से आप रिलेट करके याद कर सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है। It is govern by the Prasar Bharati board, it was so named in 1936, it does not provide D T H services, F M Rainbow and F M Gold are its subsidiary channels. तो इसका करेक्ट आंसर है सी। कौन-कौन से करेक्ट हैं? तो 1, 2 एंड 4 करेक्ट हैं। और डी टी एच सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है ऑल इंडिया रेडियो। आप देखेंगे कि हमारे डिश टीवी में ऑल इंडिया रेडियो के भी चैनल्स होते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 पे आते हैं। The famous Giri approach industrial relation in India espouses the cause of. Giri approach जो है वो किस कॉज को बताता है? तो ये बताता है कंपलसरी कलेक्टिव बार्गेनिंग को, गिरी अप्रोच इसको बोला जाता है। 72 पे आते हैं, ये भी मैथ्स का क्वेश्चन है, बहुत सारे मैथ्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं। 72 का करेक्ट आंसर है सी। ओके, 73 पे आते हैं। Which of the following trends in F D I inflows are correct. अब ये एकदम डेटा रिलेटेड क्वेश्चन है, तो जिसको याद रहेगा वो इस क्वेश्चन को आराम से बना सकता है। तो 73 का करेक्ट आंसर है B, 1, 2 and 3। In 2004, 3 4 F D I equity inflow percentage growth was negative. 4 5 F D I inflows were high and positive. 8 9 F D I inflows were positive but had decreased relative to the previous year. Okay, 73 हो गया। अब आते हैं 74 पे। In raising an object to a given height by means of an inclined plane as compared with the raising the object vertically, there is reduction in, ये फोर्स का क्वेश्चन है, तो सेवेंटी फोर्थ का करेक्ट आंसर आपका होगा ए। एनसीईआरटी पढ़िए और आपको पता चल जाएगा कि ये कहाँ से पूछा जा रहा है। अब यहाँ पर मीन मीडियन मोड का मतलब स्टैटिस्टिक्स का क्वेश्चन पूछा गया, तो जनरली जो कॉमर्स इकोनॉमिक्स के बच्चे हैं उन लोग के लिए पेपर बहुत ईजी रहेगा, क्योंकि वो लोग, उन लोगों ने ये सारी चीज़ें पढ़ी हुई हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है क्या क्या पूछ-, पूछा जा रहा है, the mean and standard deviation इन सब के लिए 27.8 और 3.2721। 76 पे आते हैं। A sinusoidal transverse wave is traveling on a string. Any point on the strings moves in. तो इसका करेक्ट आंसर है, ये जो है टेंथ के बाहर के एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर है A. S H M with the same angular frequency as that of the wave. Okay, question number 77 पे आते हैं। The devices that work with computer system as soon as they are connected are described as, तो वो है प्लग एंड प्ले।
जैसे ही computer system that work computer system के साथ कनेक्ट हो जाते हैं, उसको प्लग एंड प्ले बोला जाता है, ठीक है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट पे आते हैं। Which of the following software application would be the most appropriate for performing numerical and statistical calculation? कौन सा सॉफ्टवेयर इंपॉर्टेंट है? तो वो है स्प्रेडशीट। स्प्रेडशीट किसका पार्ट है पता है आपको? एक्सेल का पार्ट है, उसी को स्प्रेडशीट बोला जाता है दूसरी भाषा में। जीपीएस ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम के बारे में स्टेटमेंट पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है कि कौन सा करेक्ट है। अब आप देख रहे हैं कि इस ट्रेंड के अनुसार सब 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 हर जगह one two three one two three सारे करेक्ट हैं, तो इसमें वन टू दोनों बोथ करेक्ट हैं। GPS allows accurate time stamping on ATM transactions. GPS relies on a set of satellites for transferring signals world wide. अब आपको पता भी होना चाहिए कि अभी इंडिया का अपना खुद का जीपीएस है और किस सैटेलाइट से उसने अपना जीपीएस क्रिएट कर दिया, नेविगेशन सिस्टम क्रिएट कर दिया, वो आईआरएनएस के थ्रू। ओके, क्वेश्चन नंबर 80 पे आते हैं। Cellular technology evolves in stage called generation where, तो इसका करेक्ट आंसर होगा D two. Two G technology has two standards, C D M A and G S M. Cellular technology के बारे में पूछा गया है क्वेश्चन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 81 पे। LAN, WAN and MAN are the computer networks covering different areas. The first alphabet L W M respectively stands for, तो इसका करेक्ट आंसर है C, local area network, wide area network and metropolitan area network, ये इसका आंसर होगा। 82 पे आ रहे हैं, 82 का करेक्ट आंसर है ए, ठीक है। यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, लेंथ ऑफ द गार्डन. 83 पे आते हैं, the cloud computing technology refers to. अब क्लाउड कंप्यूटिंग उस टाइम बहुत ज़्यादा बर्निंग टॉपिक था, अब तो सबको पता है कि क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है। तो क्या होता है? A distributed computer architecture that provides software, infrastructure and platform just as required by the application's users. Okay, तो ये क्लाउड, क्लाउड, uh, कंप्यूटिंग टेक्नोलॉजी है। जैसे आप फोटोज़ हैं तो फोटोज़ से रिलेटेड आपको जो जो चीज़ें क्लाउड पे चाहिए, गूगल क्लाउड भी एक बना कर दिया गया, तो आप ही के हिसाब से ये चीज़ें बनती जाती हैं। 84 पे आते हैं, consider the following statements for nano technology. ये भी साइंस का क्वेश्चन है, तो नैनो टेक्नोलॉजी के बारे में स्टेटमेंट्स कंसिडर करिए और इसका आंसर देखते हैं। तो ये इसका भी आंसर है 1 2 3। It is the technology of creating materials and devices atom by atom, ये है nano technology. Physical properties change at the nanometre scale, okay. Chemical properties change at the nanometre scale, तो ये सारी चीज़ें करेक्ट हैं। The large hadron collider used in CERN project is a particle accelerator located on the border between, ये लार्ज हेड्रॉन कोलाइडर जो है किस कंट्री के बॉर्डर के बीच में है, तो ये भी क्योंकि उस टाइम के करंट अफेयर का क्वेश्चन, क्वेश्चन है तो इस-, इसलिए फ्रांस और स्विट्जरलैंड इसका आंसर होगा। लेकिन आपको सर्न प्रोजेक्ट पता होना चाहिए, एलएचसी के बारे में पता होना चाहिए, क्या पता घुमा फिरा के पूछ ले इस बार भी।
86 पे आते हैं। The method of communication in which transmission can take place in both direction but happens only in one direction at a time is duplex, half duplex, full duplex, simplex. तो 86 का करेक्ट आंसर है बी, हाफ डुप्लेक्स। 87 पे a collection of programs that controls how the computer system runs and processes information is called compiler, operating system, linker, assembler. तो 87 का करेक्ट आंसर आपका हो गया बी, ऑपरेटिंग सिस्टम। ओके, देखिए कंप्यूटर से एक तो पूछा बहुत ज़्यादा, मैथ्स से बहुत ज़्यादा पूछा, इकोनॉमिक्स से बहुत ज़्यादा पूछा गया, हिस्ट्री के बहुत ही गिने चुने क्वेश्चन हैं, दो तीन क्वेश्चन मेरे को अभी तक दिखे। S M P S is the acronym for, ये भी करंट का क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत सारे current affairs के क्वेश्चन, तो ये है switch mode power supply, C इसका करेक्ट आंसर है। यूएसबी, यूएसबी उस टाइम बहुत चर्चा में था, तो इसका करेक्ट आंसर है यूनिवर्सल सीरियल बस, यूएसबी का फुल फॉर्म है इसका। अब आते हैं 90 पे, ये भी मैथ्स का क्वेश्चन हो गया और इसका करेक्ट आंसर है बी। ओके, 91 पे आते हैं, which of the following instrument are the instruments of providing social security in India. क्या क्या चीज़ें सोशल सिक्योरिटी में इंक्लूडेड हैं, तो ये हैं 2 4 5 एंड 6, 2 4 5 और 6 ये सोशल सिक्योरिटी में आता है। इनकम टैक्स डायरेक्ट टैक्स है, जनरल सेल्स टैक्स भी डायरेक्ट टैक्स है। तो बाकी जो चीज़ें बची, employment provident fund, L I C, life insurance corporation से related, pension scheme, postal provident fund, ये सारी चीज़ें हैं जो सोशल वेलफेयर से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 93 पे आते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन पूछा गया है और 93 का करेक्ट आंसर है सी, 4% लॉस, लॉस होगा इसका। 94 पे आते हैं, अब ये आपका स्टैटिस्टिक्स का क्वेश्चन पूछ लिया गया और पूछा जा रहा है क्या टाइम इंटरवल होगा इसका, तो 94 का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बी। अब अरिथमेटिक मीन का क्वेश्चन पूछा गया है, अब जिन बच्चों ने स्टैटिस्टिक्स पढ़ा होगा उसकी थ्योरी अच्छे से पढ़ी होगी वो इस क्वेश्चन को आराम से बना सकते हैं। Arithmetic mean of the first three quantities इसका आंसर है। 96 पे आते हैं, the difference of the two numbers is greater than the sum of the number, then both numbers are negative, exactly one number is negative. Maths का क्वेश्चन है, सी इसका आंसर है। थियोरेटिकल क्वेश्चंस पूछे गए हैं। उसी तरीके से 97 का आंसर आपका बी 100 हो जाएगा। 98 का आपका आंसर जो है वो हो जाएगा ए 160। 99 का हो जाएगा आपका डी। अब तो मैथ्स ही मैथ्स के क्वेश्चंस आए जा रहे हैं। अब क्वेश्चन नंबर 100 पे आते हैं। अटल पेंशन योजना 2015 में बहुत चर्चा में था, तो अटल पेंशन योजना क्या है अभी भी आपको पता होना चाहिए, और कौन कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं ये पूछा जा रहा है। तो वैसे 100 का करेक्ट आंसर है सी 1 2 3। नॉमिनी का इसमें सिस्टम है, बाकी ये सारी जो टॉपिक्स हैं ये एप्लीकेबल है अटल पेंशन योजना के तहत। क्वेश्चन नंबर 101 पे आते हैं।
मैथ्स का क्वेश्चन है ये भी, तो 101 का करेक्ट आंसर है सी। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, ये भी उस टाइम बहुत ज़्यादा ट्रेंड में था, तो इसका करेक्ट आंसर है बी थ्री एंड फोर, मतलब एक्सीडेंट इंश्योरेंस कवर देता है और डेथ एंड परमानेंटली डिसेबिलिटी जो एक्सीडेंट की वजह से होता है उसका इंश्योरेंस कवर देता है, ठीक है। और बाकी इसके क्या क्या फीचर्स हैं अगर आप कमेंट करके बताना चाहें तो प्लीज़ बताइए। क्वेश्चन नंबर 103 पे आते हैं, ये भी मैथ का क्वेश्चन है, बहुत सारे मैथ्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो जो मैथ्स वाले बच्चे हैं उनको बहुत अच्छा एज मिल जाएगा जिनकी मैथ्स बहुत ज़्यादा अच्छी है। 104 का सी देखते हैं, और साथ ही साथ प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा क्योंकि एंड में मैं कट ऑफ बताने वाली हूँ कि क्या क्या इसका कट ऑफ गया था, तो आपको एक एस्टिमेट मिल जाएगा। ओके, 105 पे आते हैं, ये भी मैथ्स का क्वेश्चन है, ए इसका आंसर हो जाएगा। 106 मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन, बहुत मुश्किल से मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन मिला, और इसका करेक्ट आंसर है which of the following were the main aspects of the Gandhi Irwin pact. तो क्या था, तो ये वन और फोर, मतलब ये वन जो था और ये फोर, ये जो थे मतलब suspension of civil disobedience movement और रिलीज ऑफ पॉलिटिकल प्रिजनर्स। लेकिन शिमला कॉन्फ्रेंस और पे टैक्सेस ये सारी चीज़ें जो इसमें इंक्लूडेड नहीं थी, ठीक है। वन और थ्री फोर इसका आंसर हो गया। वन एट सेवन पे आते हैं, which of the following is not an absolute measure of dispersion. ये क्लास इलेवेंथ की स्टैटिस्टिक्स की बुक से पूछा गया है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन। तो इसलिए एनसीईआरटी पढ़िए, बार बार बोलूँगी एनसीईआरटी पढ़िए और न्यूज़ तो ज़रूर पढ़िए। तो 108 का करेक्ट आंसर देख लीजिए बी 38.33 के जी। ठीक उसी तरीके से यहाँ पर भी क्वेश्चन है 109, इसका करेक्ट आंसर है सी 5 मीटर। 110 ये भी मैथ्स का क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर है डी 60। 111 इसका करेक्ट आंसर है सोशल सिक्योरिटी में provide cash benefits to persons faced with. Social security किस किस एरियाज में कैश बेनिफिट प्रोवाइड करती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा D one two three four, मतलब इन सारे एरियाज में sickness, disability, unemployment, crop failure, loss of marital partner. ये टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन पूछा गया है, तो 112 का करेक्ट आंसर जो है जो भी होगा, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए कि इस आंसर को डिलीट कर दिया गया था, ठीक है। 113 पे आते हैं, 113 का करेक्ट आंसर है D 75%। 114 employment state insurance act, यही जो सारे एम्प्लॉयज़ से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो इसमें पूछे जाते हैं इकोनॉमिक्स के, तो 114 का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। ये सारी चीज़ें factories and establishment with 10 और मोर एम्प्लॉयज़, ये इंश्योरेंस एक्ट कवर करता है। Provision of comprehensive medical care to employment and their families, provision of cash benefits during sickness and maternity, four monthly payment in case of death और डिसेबलमेंट, ये सारी चीज़ें यहाँ कवर होती हैं। तो वन टू थ्री फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। 115 पे आते हैं, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा, मतलब जो जो स्कीम्स थी हर चीज़ पूछ ली गई है, तो इसका करेक्ट आंसर है 115 का सी।
टू और four. The premium is deducted from the account holders bank account through auto debit facility. The life insurance amount is given to the family after the death of the subscriber. Jeevan Jyoti Bima scheme. और इसका करेक्ट आंसर मैंने क्या बताया? C, two and four. One hundred sixteen पे आते हैं, ये भी मैथ्स, मैथ्स का क्वेश्चन है भाई, तो ये डी इसका आंसर हो जाएगा ना। क्वेश्चन नंबर 117, स्टेटमेंट और असर्शन वाला क्वेश्चन पूछा गया है। स्टेटमेंट, अब इसको किस तरीके से मार्क करना है, बोला गया है कि ए तब मार्क करना है जब दोनों अलग-अलग इंडिविजुअली ट्रू हो, बी जब एक ट्रू हो और दूसरा उसका एक्सप्लेनेशन ट्रू नहीं हो, एक ट्रू हो दूसरा फॉल्स हो, एक फॉल्स हो दूसरा ट्रू हो। तो 117 का करेक्ट आंसर हो गया बी। ओके, 117 का हो गया बी। बी मतलब स्टेटमेंट तो सही है लेकिन उसका जो, अ, एक्सप्लेनेशन है वो, अ, इनकरेक्ट है। The effects of income tax on consumption, saving and investment are micro effects. Income tax is an example of direct tax. ठीक है, लेकिन ये जो पूछा जा रहा है माइक्रो इफेक्ट के बारे में वो उसको ये डिफाइन नहीं कर रहा, तो इसलिए 17 का करेक्ट आंसर है बी। वैसे ही क्वेश्चन नंबर 18 पे आते हैं। Trade between two countries takes place on account of differences in cost. और स्टेटमेंट 2 है different countries have different factor endowment. तो क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट आंसर आपका है ए, मतलब स्टेटमेंट भी ठीक है दोनों और उसका एक्सप्लेनेशन भी ठीक है। 19 पे आते हैं। Foreign investment may affect a country's export performance. Inflow of foreign exchange may cause appreciation of local currency leading to a rise in the price of export commodity. तो 119 का भी करेक्ट आंसर है ए, ये भी लिख लीजिए, ये भी ए है, मतलब दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है और उसका एक्सप्लेनेशन भी करेक्ट है। और 120, speaker of the Lok Sabha appoints the chairman of the public account committee. ठीक है, और member of parliament, eminent person from industry and trade are the member of the public accounts committee. तो इसमें क्या है, सी है इसका आंसर, और सी का क्या मतलब है, ये ट्रू है और ये जो है फॉल्स है, तो ये फॉल्स है, ये ट्रू है। अब, अब डिस्कस कर लेते हैं कि कट ऑफ कितना गया था। तो देखिए, ये यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा जारी की हुई लिस्ट थी। एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन मतलब EPFO, क्या कट ऑफ था तो देखते जाइए। कैटेगरी थी जनरल, ओके, कितने कैंडिडेट्स थे सब यहाँ पर ये डिटेल दी हुई है, देख लो। 170 वैकेंसीज थी यहाँ पर दिख रहा है। कितने सेलेक्ट हुए जनरल के 71, ओबीसी के 61, एससी के 24, एसटी के 14। और क्या कैसे कैसे इनके मार्क्स आए, तो रिक्रूटमेंट टेस्ट जो हुआ तो उसमें कट ऑफ गया था 66.5, ओके, ओबीसी का 60.5, मतलब 100 में से 66 गया था। इंटरव्यू में 50 मार्क्स गया और उस तरीके से उसको जनरलाइज करके क्या टोटल कट ऑफ गया 268.37, 249 ओबीसी का, 234 एससी का, 229 एसटी का, और फिजिकली हैंडीकैप्ड जो थे 221, और एक और जिनकी कैटेगरी थी उसमें 201 गया। तो देखिए 66.5 गया है 2015 का। अब देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में कि 2017 का कट ऑफ कितना गया और कैसे कैसे मार्क्स गए। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में ये करूंगी कि पहले कट ऑफ बता दूंगी, कितने कितने क्वेश्चंस पूछे गए वो बता दूंगी। तो प्लीज़ बने रहिए हमारे चैनल से और अच्छा लगे तो लाइक करिए और subscribe to our channel. Keep learning. Thank you.